नमस्कार आप देख रहे हैं मुबाइल नियोज 24 मैं हूँ अभिसेक कुमार जम्मो कस्मिर के रज़ोरी से इस वक्त की बड़ी खबर आ रही है जहाँ सुरनकोट में जारी मुठभेर में सैना को भारी नुकसान हुआ है इस मुठभेर के दोरान सैना के जेसियो समेत पाज़ जवान सहीद हो गए है वही एक आतंकी के मारे जाने की भी सूचना है यह मुठभेर जिला पुंच में नियंतरन रेखा से सटे सुरनकोट इलाके के जंगल में अभिजारी है घेराबंदी में 3-4 आतंकियों के घिरे होने की सूचना है वही जवानों द्वारा आतंकियों की तलासी अभिजान को तेज कर दिया गया है आतंकी मुठभेर से बचकर भाग निकले हैं इसके लिए घेराबंदी को और मजबूत बनाया जा रहा है पुलिस की एक अधिकारी ने बताया कि अस्थानिये लोगों द्वारा सुरंकोर्ट नियंतरन रेखा से सटे जंगलों में संदिक्द देखे जाने की सूचना के आधार पर एसोजी सेना ने सुबह से तलासी अभिजान चलाया हुआ था जलासी अभियान के दोरान सुरक्षा बलो को जंगल में आतंकियों के मौजूद होने के सबूत मिले सुरक्षा बलो ने आतंकियों का पीछा सुरू किया जब सुरक्षा कर्मी आतंकियों के नजदीक पहुँच गये तो पेडों की होड में छुपे आतंकियों ने उन पर गोली बाजी सुरू कर दी सुरक्षा बलो का मानना है कि 3-4 आतंकवादी अभी जंगल में मौजूद है वही सादत पाने वाले जे सीओ वा अन्य चार जवानों की अभी पहचान जाहिर नहीं की गई है फिलहाल दोनों और से गोली बारी जारी है और जैसे ही इस पर कोई भी अपडेट आता है हम सबसे पहले आप तक पहुचाएंगे उसे जानने के लिए आप अभी Mobile News 24 को सबस्क्राइब कर लें सबस्क्राइब बटन के साथ लगे नोटिफकेशन बेल को दवा दे विडियो को लाइक और जादा जादा सेयर करें ताकि देश और दुनिया की तमाम खबरों से आप पर आपके जानने वाले रह सकें अपडेट